हाय बच्चों, क्या हाल चाल है आप लोगों के। जब मैं एक नीट एस्पिरेंट थी तो मैंने कुछ बहुत बड़ी गलतियां करी अपनी प्रेपरेशन में, जिससे कि मेरा नीट नहीं क्रैक हो पाया। तो ऐसी कुछ टॉप टेन गलतियों को मैं आप लोगों के सामने लेके आई हूँ और ये गलतियां मैं बच्चों को भी करते हुए देखती हूँ, तो मैं चाहती हूँ तुम ना करो, ठीक है। अगर तुम्हारे पास अभी एक साल है, दो साल है प्रिपरेशन करने के लिए, तो ये गलतियां तुम बार बार करोगे और जब भी तुम करोगे तो तुम्हें मैम की बात याद आएगी कि अच्छा मैम ने मुझे उस सेशन में बताया था कि ये गलतियाँ नहीं करनी, ठीक है। तो चलो शुरू करते हैं टॉप टेन गलतियाँ जो कि एक नीट एस्पिरेंट करता है अपनी तैयारी के time. Avoiding the least favourite subject. तुम्हारा कोई ना कोई फेवरेट सब्जेक्ट है जिसे तुम लगातार पढ़ते रहोगे, ठीक है। जब भी टाइम मिलेगा उस सब्जेक्ट की तरफ तुम भागोगे। एक तुम्हारा इतना गंदा सब्जेक्ट रहेगा जिसे तुम छोड़ छोड़ के भागोगे। जनरली वो सब्जेक्ट होने वाला है फिजिक्स। मानो ना मानो ज़्यादातर बच्चों ने मेडिकल इसलिए ली है क्योंकि उन्हें मैथ्स से लगता था डर, और फिजिक्स में भी कुछ कुछ समवट लाइक मैथ्स वाला फीलिंग आ जाता है, है ना, तो हम भागते हैं इससे। मेरा ये कुछ बहुत ज़्यादा ही एक्सट्रीम केस था क्योंकि जब मैंने नीट दिया था तो ना कट ऑफ थोड़ी सी कम जाती थी, तो मेरा प्लान ये था कि मैं बायोलॉजी और केमिस्ट्री में इतना अच्छा पढ़ूंगी, मैं फिजिक्स पढ़ूंगी ही नहीं। और मैंने किया भी यही। मैंने जब चंडीगढ़ पीएमटी दिया तो मैंने अपनी बायोलॉजी और केमिस्ट्री में ऑलमोस्ट टॉप किया। I think chemistry में तो मेरे सबसे ज़्यादा ही नंबर होंगे पूरे चंडीगढ़ में। फिजिक्स मेरे इतने माड़े नंबर थे, मेरे दो मार्क्स से नीट क्रैक होता होता रह गया। मतलब फिजिक्स में मैंने इतना गंदा परफॉर्म किया, मेरे मम्मी पापा मुझे पकड़ पकड़ के बोलते थे रितु फिजिक्स पढ़ ले, फिजिक्स पढ़ ले। और मैं क्या करती थी, फिजिक्स की बुक के नीचे बायोलॉजी की बुक रखती थी, और जब वो चले जाते तो मैं फिजिक्स की बुक हटा के बायोलॉजी पढ़ना शुरू कर देती थी। मुझे इतनी पसंद थी बायोलॉजी। तो भैया अब मेरा तो फिर भी प्लान शायद कामयाब हो जाता क्योंकि दो नंबर की बात थी। अब जो है, जो कट ऑफ है वो बढ़ गई है, वेरी हाई जाती है। तुम्हें अगर नीट क्रैक करना है जनरल कैटेगरी से तो तुम ये मान लो सिक्स थर्टी प्लस तुम्हारे नंबर आने चाहिए। अब मुझे ये बताओ कि ये सिर्फ बायोलॉजी और केमिस्ट्री से आ सकते हैं क्या? फिजिक्स तो बेटा पढ़नी पड़ेगी और बहुत अच्छी तरीके से तीनों सब्जेक्ट करने पड़ेंगे। सात सौ बीस नंबर का तो पेपर है, छह सौ तीस तुम लोगों को लाने हैं। तो तुम्हें क्या लगता है तुम कितना मार्क्स लूज कर सकते हो? कुछ नहीं लूज कर सकते तुम लोग, ठीक है। तो भैया बुरा लगे भला लगे अपने सब्जेक्ट्स को बैलेंस करना शुरू कर दो। अच्छा टीचर ढूंढ लो भाई, कुछ भी करो, मुझे नहीं पता, सब्जेक्ट को अपने एक को इग्नोर नहीं करना, नहीं तो नीट नहीं क्रैक होने वाला, ठीक है। दूसरी बात पे आ जाओ, the illusion of preparation. The illusion of preparation क्या है? हमें लगता है कि हम तो बहुत पढ़ रहे हैं, बहुत पढ़ रहे हैं, लेकिन एक्चुअली हम लोग पढ़ नहीं रहे होते। जैसे कि हमें लगता है आज मैंने नौ घंटे की पढ़ाई कर ली है, लेकिन अगर तुम उसका आउटपुट देखो सच्चाई से, ईमानदारी से, अपनी नज़रों में नज़रें डाल के, ठीक है, ये देखो कि यार इस नौ घंटे को मैं जितना मैंने पढ़ाई किया है उतना मैं कितने टाइम में कंप्लीट कर सकता था।
तुम्हें पता चलेगा कि जो तुमने 9 घंटे पढ़ा है ना वो तुम 3 घंटे में भी पढ़ सकते थे। तो तुम्हारा एक्चुअल पढ़ाई जो है वो 3 घंटे है, 9 घंटे नहीं है। तुम अपना बेवकूफ़ बना रहे हो। क्यों? इस 9 घंटे में से तुमने क्या किया, 1 घंटा तो तुमने स्ट्रैटेजी वीडियो देख लिया कि यूट्यूब पे how to crack NEET in 1 month, how to crack NEET in 5 months, how how to crack NEET in 3 months. तुम्हारा ज़्यादा टाइम तो इसी में निकल गया। क्या इससे तुम्हारी तैयारी में कोई फर्क पड़ा? कुछ नहीं। क्या तुम्हें इफेक्टिव लर्निंग हुआ? कुछ कुछ नहीं। क्या तुम्हारा नीट का स्कोर आगे बढ़ने के चांस हुए? कुछ नहीं। फिर तुमने अपने फ्रेंड को कॉल कर लिया, उससे तुमने डिस्कस कर लिया, चाहे तुमने नीट ही डिस्कस किया कि नीट को कैसे क्रैक करना है, क्या उससे तुम्हारी लर्निंग हुई? कुछ कुछ नहीं। क्या तुम्हारा बायोलॉजी केमिस्ट्री फिजिक्स अच्छा हुआ? कुछ नहीं। तो भैया उसको तुम स्टडी उसमें काउंट क्यों कर रहे हो? फ्रेंड्स से बातें करने में, टेंशन लेने में तुम सर पकड़ के बैठे रहे अपना 1-2 घंटा टेंशन लेके बैठे रहे, ठीक है। क्या वो तुमने पढ़ाई में काउंट कर लिया टाइम? जब उससे कुछ इफेक्टिव रिजल्ट निकला तो काय को पढ़ाई में तुमने काउंट कर लिया उस टाइम को? तो भैया ये मैंने बहुत किया है, ठीक है। लगता है कि मैं कुछ कर रही हूँ, कुछ बहुत इंपॉर्टेंट चल रहा है। टाइम टेबल बनाने में बच्चा 1 घंटा लगा देता है, 1.5 घंटा लगा देता है, आधा घंटा लगा देता है, कुछ तो चल रहा है, मैं टाइम टेबल बना रही हूँ, कुछ तो मैं अच्छा कर रही हूँ। भाई उस टाइम टेबल को फॉलो करने से नंबर आएगा, टाइम टेबल बनाने से नंबर नहीं आएगा। अपने कमरे के चारों तरफ पोस्टर लगाने से I will be NEET rank 1, poster लगाने से नंबर नहीं आएगा, ठीक है। वो लगता है आपको पढ़ रहे हो, it is the illusion of studying. तो इसका सोल्यूशन क्या है? अब मैडम ये भी बता दो कि इसका सोल्यूशन क्या है। सोल्यूशन है ईमानदारी। अपने आप से हर रोज रात को ईमानदारी से पूछो कि ये कितने समय का काम था जो मैंने आज पूरे दिन में किया है। फिर अगले दिन उस चीज़ को ना करने की ठान लो। और ये मान लो कि मान लो मैं 3-4 घंटे का काम कर रहा हूँ, तो मैं पूरा दिन क्यों वेस्ट करूँ? 3-4 घंटे काम करके इससे अच्छा तो मजे ही कर लो, घूम लो फिर लो, ठीक है, आराम से धूप में जाके लेट जाओ। तुम ये पूरा दिन क्यों बर्बाद कर रहे हो? टेंशन में भी हो, गिल्ट में भी हो, स्ट्रेस में भी हो, रिजल्ट फिर नहीं कुछ आ रहा, ठीक है। अगला जो पॉइंट है जो कि मैंने बहुत किया है और तुम में से ज्यादातर बच्चा कर रहा है, वो है running away from test. Chapter पढ़ लिया, टेस्ट नहीं देंगे, क्योंकि टेस्ट से तो सच्चाई बाहर आ जाएगी कि भैया कितना नहीं आता। अब सच्चाई बाहर आ गई तो फिर डीमोटिवेट हो जाएंगे, डीमोटिवेट हो जाएंगे तो हम सोचते हैं कि क्यों ना ये टेस्ट वाला पार्ट हम स्किप ही कर दें, चैप्टर कंप्लीट हो गया। मन को तो वही ना इल्यूजन ऑफ स्टडिंग, लगता है कि स्टडी हो रही है, एक चैप्टर कंप्लीट हो गया, टेस्ट नहीं दूंगा, फिर मैं इस, इस क्यों ना इस टाइम में जो टेस्ट का टाइम है क्यों ना मैं इसे यूटिलाइज करके पढ़ाई कर लूं। आपको लगता है कि आप सही कर रहे हो, लेकिन अंदर से आपको पता है कि आप गलत कर रहे हो। जो टेस्ट का टाइम है वो टेस्ट ही देना पड़ेगा, क्योंकि जो टेस्ट का फायदा है वो टेस्ट ही देगा, ठीक है। एक यूनिट कंप्लीट कर लिया, टेस्ट नहीं देंगे। सिलेबस कंप्लीट कर लिया, होल सिलेबस, टेस्ट नहीं देंगे। बेटा थ्योरी का काम है 50%।
टेस्ट का काम है पचास परसेंट, बिना टेस्ट दिए आज तक किसी का नीट नहीं क्लियर हो पाया है। और मैंने जो टेस्टों को अवॉइड किया है बेटा, बस पूछो मत, ठीक है। अब क्योंकि इतने खुलम खुला मैं बता ही रही हूँ कि मेरी क्या गलती है, तो जरा लिख लो इनको कॉपी में कि ये नहीं करना है। टेस्ट से क्या होता है, एक तो आपको पता चलता है कि आपको क्या नहीं आता। एनसीईआरटी पढ़ ली लेकिन लाइनें तो लर्न नहीं है ना तुमको, एनसीईआरटी पढ़ ली पर डेटा तो लर्न नहीं है ना, तो वो आपको थोड़ा सा ये चेक देता है। तो आप वापस एनसीईआरटी में जाते हो, इसमें शर्म की कोई बात नहीं है यार, तुम्हें पता चलना चाहिए ना कि क्या नहीं आता, कि गैप कहाँ है, तभी तो उस गैप को फिल करोगे ना। फिर टाइम मैनेजमेंट सिखाता है, भैया इतने सारे बच्चों को ये दिक्कत होती है, इतने अच्छे अच्छे बच्चों का नीट रह जाता है क्योंकि उनको टाइम मैनेजमेंट नहीं आती। भैया तीन घंटा में पेपर भी तो खत्म करना है, कैसे आएगा वो चीज़ जब प्रैक्टिस नहीं करके जाओगे तो। ज़्यादातर बच्चे क्या करते हैं, टेस्ट नहीं देते होल सिलेबस, जाके टेस्ट देते हैं फिर सीधा नीट में, ठीक है। उससे पहले थोड़ा बहुत थोड़ा बहुत टेस्टिंग से नहीं होता, अच्छे से रिगरस टेस्टिंग करना पड़ता है, ठीक है। दो घंटा बायोलॉजी में लगा देंगे, एक घंटा फिर फिजिक्स और केमिस्ट्री से सिकुड़ के रह जाएगा, फिर रोएंगे बैठ के कि यार मेरे को तो आता था लेकिन मेरे को टाइम नहीं मिला। तो भैया वो किस चीज़ से सॉल्व होगा, वो टेस्टिंग से सॉल्व होगा। तो जो सब गलतियां कर रहे हैं तुम नहीं करो वो गलती, ठीक है। Then not choosing your teacher in the on the right criteria. कैसे हम लोग, खासकर जो ऑनलाइन वाला बच्चा है उसकी तो क्या ही बात करूं मैं, ज्यादातर बच्चा हर क्राइटेरिया पे टीचर चूज कर लेता है, लेकिन जिस क्राइटेरिया पे टीचर चूज करना चाहिए उस पर नहीं करता। सबसे पहला क्राइटेरिया है कि मेरे दोस्त कहाँ पढ़ते हैं। भाई तुम्हारा दोस्त जहाँ पढ़ता है उसको वहां से समझ में आ रहा है इसलिए पढ़ रहा है, ठीक है। तुम वहां से पढ़ो जहां से तुम्हें समझ में आ रहा है। दोस्तों की संगति में ये चीज का डिसीजन नहीं लेना होता, ठीक है, कि भैया कहाँ से पढ़ना है। आप अपने दिमाग यूज करो कि भैया पढ़ना किस टीचर से मुझे समझ में आ रहा है, और सिर्फ समझ में आने से कुछ नहीं है। समझ कैसे लिखते हैं, समझ में आने से कुछ नहीं है। टेस्ट में नंबर आने चाहिए, मॉक टेस्ट में नंबर आने चाहिए, सिर्फ समझने से नहीं है। कुछ टीचर क्या है, बच्चा क्या करता है, थ्योरी बहुत अच्छा समझाते हैं सर या मैम, थ्योरी बहुत अच्छा समझाते हैं, क्या मजे आते हैं कॉन्सेप्ट में, लेकिन जब टेस्ट देने जाओ तो नंबर नहीं आ पा रहे हैं। फिर कुछ टीचर्स क्या होते हैं कि मजा बहुत आता है, जोकीले बहुत हैं ये टीचर, जोक बहुत मारते हैं क्लास में, हंसा हंसा के पागल कर देते हैं, लेकिन टेस्ट में नंबर नहीं आ रहे हैं। तीसरे प्रकार के टीचर आपसे पर्सनल प्रॉब्लम्स डिस्कस करेंगे, ठीक है, आपके घर में क्या चल रहा है, मैं तुम्हारा दुख दर्द समझ सकता हूँ, जो भी है, लेकिन जब इनसे पढ़ के नंबर लाने लाओ तो नंबर नहीं आ पा रहे हैं, ठीक है। देन चौथे प्रकार के टीचर जो यूट्यूब पे बहुत मिलते हैं, स्ट्रैटेजी बनाएंगे, कैसे तुम नीट क्रैक कर सकते हो अगर तुम ये स्ट्रैटेजी फॉलो कर लो तो, ठीक है। लेकिन इनसे पढ़ के देखो, स्ट्रैटेजी मेरे को नहीं पता अच्छी देते हैं खराब देते हैं, उसके बारे में कमेंट ही नहीं कर रही हूँ। तुम उनसे पढ़ के देखो, ज्यादातर केसेस में तुम्हें मिलेगा कि टेस्ट में नंबर नहीं आ रहे हैं पढ़ के, क्योंकि टीचर का काम आपको सिर्फ स्ट्रैटेजी देना नहीं है। एक टीचर को सब्जेक्ट के डेप्थ में जाना होता है, फिर वो डेप्थ भी काफी नहीं है। टीचर का कम्युनिकेशन स्किल बहुत अच्छा होना चाहिए, जो उसे आता है बच्चे तक पहुंचना चाहिए, ठीक है, वो भी काफी नहीं है। टीचर का एक्सपीरियंस भी होना चाहिए इस चीज में कि जो मैंने पढ़ाया है क्या उससे नीट के पिछले क्वेश्चन सॉल्व हो पा रहे हैं और क्या अगले क्वेश्चन सॉल्व हो पाएंगे। मतलब एक बहुत ही सारी चीजों का कॉम्बिनेशन होता है टीचर।
सिर्फ एक चीज़ से, सिर्फ नॉलेज होने से भी टीचर नहीं होता, ठीक है। मैं ये नहीं कह रही कि मेरे अंदर सारे गुण हैं कि मैं पूरी सर्वगुण संपन्न हूँ, ऐसा कुछ नहीं है, but I am telling you, अगर नंबर नहीं आ रहे, अगर पीवाईक्यू सॉल्व नहीं, अगर फ्यूचर नीट का पेपर सॉल्व नहीं हो रहा, तो वो टीचर कितना भी अच्छा आपको कुछ और बता दे उसका फायदा नहीं है। देन और क्या करते हैं टीचर्स, यूट्यूब पे, यूट्यूब पे, यूट्यूब पे, हाँ इमोशनल बॉन्ड, वो तो मैंने बात कर लिया। तो क्राइटेरिया ये होना चाहिए जिससे पढ़ के सब्जेक्ट समझ में आता है, पहली बात तो कॉन्सेप्ट बिल्ड होता है, कॉन्सेप्ट बिल्डिंग बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। दूसरा फिर याद भी होता है सब्जेक्ट, लर्निंग बहुत इंपॉर्टेंट है। वो टीचर का खुद का लर्निंग अच्छा रहना चाहिए, खुद का लर्निंग उस टीचर का बहुत अच्छा होना चाहिए, तभी वो तुम्हें लर्न करा सकता है, ठीक है। याद करना, देन उसका क्वेश्चन बैंक बहुत अच्छा होना चाहिए। घिसे पिटे क्वेश्चन से अगर प्रैक्टिस करा रहा है तो भैया नीट में तो नया क्वेश्चन भी आ सकता है ना। क्वेश्चन बैंक बहुत अच्छा होना चाहिए, देन उसका प्रॉब्लम सॉल्विंग बहुत अच्छा होना चाहिए। इन क्राइटेरियाज पे हमेशा अपना टीचर आप चूज करेंगे, क्योंकि मैंने बहुत टीचर्स ऐसे चूज करे थे जब मैं बच्ची थी, जहाँ मेरे फ्रेंड्स चूज कर रहे हैं, ठीक है, या बहुत फेमस टीचर है, बहुत नाम है, मुझे नहीं समझ में आया जाके भाई, ठीक है, आपके लिए क्या वर्क करता है आप उस टीचर के पास जाइए। देन अगला mistake, not opting for right study material. देखो बायोलॉजी का स्टडी मटेरियल अलग टीचर सलाह देगा, बायोलॉजी का एक्सपर्ट देगा, केमिस्ट्री का केमिस्ट्री एक्सपर्ट देगा, मैं नहीं बात कर सकती इसके बारे में, फिजिक्स का फिजिक्स एक्सपर्ट देगा, मैं नहीं बात कर सकती। कुछ लोग तीनों ही सब्जेक्ट के एक्सपर्ट होते हैं, मुझे नहीं पता कैसे हो जाते हैं वो एक्सपर्ट। मैं सिर्फ बायोलॉजी की बात करूंगी। मैडम क्या मुझे कोई रेफरेंस बुक चाहिए? मैं अभी यहीं पे बता देती हूँ क्या पढ़ना है आपको। नहीं चाहिए। क्या मुझे कोई कॉन्सेप्ट क्लैरिटी के लिए बुक चाहिए? नहीं चाहिए। क्या चाहिए आपको कंसेप्ट क्लैरिटी के लिए? आपको टीचर चाहिए, वो आपको ये बता देगा कितना किस चैप्टर में से कहाँ से पढ़ना है, एनसीईआरटी के अलावा अगर कुछ पढ़ना है तो कहाँ से पढ़ना है। वो आपको ये नहीं कहेगा ये बुक खरीद लो, क्योंकि इतना टाइम ही नहीं होता कि आप कोई सेपरेट रेफरेंस बुक लो, और ना ही लेनी चाहिए भाई। फिजिक्स केमिस्ट्री में टाइम लगा लो, लिमिटेड टाइम है, नंबर तो सारे सब्जेक्ट में चाहिए। आपको क्या चाहिए? आपको चाहिए एनसीईआरटी, जो आप पंद्रह बार पढ़ोगे, फिफ्टीन टाइम्स कम से कम पढ़ोगे। फिर आपको चाहिए एक पीवाईक्यू की बुक, जो भी आप किसी भी ब्रांड की ले लो कोई फर्क नहीं पड़ता, बस उसमें mistakes नहीं होनी चाहिए। ये पीवाईक्यू का बुक आपके पास रहेगा क्योंकि बहुत जरूरी होते हैं पीवाईक्यू। देन आपके पास होनी चाहिए एक अच्छी question practice book, question practice book बिल्कुल एनसीईआरटी बेस्ड। अभी मेरे को मार्केट में कोई बुक ऐसी नहीं मिली जो 100% एनसीईआरटी बेस्ड हो और 100% का बिल्कुल एनसीईआरटी का चप्पा चप्पा जैसे चूज के क्वेश्चन निकाला होता ना, मेरे को ऐसी कोई बुक मिली नहीं है अभी, ठीक है। मैं अपनी बुक बनाने की कोशिश कर रही हूँ पर उसमें कुछ थोड़ा टाइम लगेगा। जब मेरी बुक बन जाएगी तो मैं बता दूंगी। मैं कोशिश कर रही हूँ कि उस तरीके का बिल्ड करूँ, देखती हूँ मैं अपनी क्वेश्चन कोशिश में कितना सक्सेसफुल रहती हूँ। आपको सिर्फ ये तीन चाहिए एनसीईआरटी इसके लिए, बायोलॉजी के लिए एनसीईआरटी, पीवाईक्यू और क्वेश्चन प्रैक्टिस, कुछ नहीं चाहिए और, ठीक है। लास्ट में आपको एक टेस्ट सीरीज चाहिए जो कि आपको तीनों सब्जेक्ट का कंबाइंड टेस्ट देगी, ठीक है। और इनिशियली भी जैसे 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 क्रैश कोर्स है मेरा, उसमें क्या है, हर चैप्टर का पहले टेस्ट हो रहा है, फिर तीन चार चैप्टर्स का इकट्ठे टेस्ट हो रहा है, ठीक है, फिर लास्ट में सारी की सारी बायोलॉजी का टेस्ट होगा। वैसा वैसा सा आपको कुछ चाहिए, ठीक है। अगली बात सुनो, Getting too into too much depth. बच्चा क्या करता है, उसको कोई एक सब्जेक्ट पसंद आता है, वो ये सब्जेक्ट पकड़ लेता है कि मेरा तो ये है फेवरेट, अब मैं कर दूंगा इसमें पीएचडी। बायोलॉजी में ही बहुत बच्चा करता है, वो उठाएगा टॉर टोरा, वो उठाएगा कैंपबेल। भाई तुमको नहीं चाहिए, तुम्हारा टाइम लिमिटेड है। और ये हम क्यों करते हैं? उस चीज से भागने के लिए जो हमारे फेस पे, मुंह पे ताड़ रही है। क्या? रिजेक्शन इन एग्जाम, अनसक्सेसफुल होना। इससे हम बचने के लिए कुछ भी कर रहे हैं, हम स्कॉलर बन जा रहे हैं, हम दूसरे बच्चों के आगे अपनी तड़ी मारने के लिए हम कह रहे हैं मैं तो फिजिक्स में ये वाली बुक लगा दे रहा हूँ जो नीट के आसपास भी नहीं है। कुछ नहीं करना आपको, कोई अपना ईगो बूस्ट नहीं करना है, ईगो मसाज नहीं करनी है, आपको बिल्कुल उस लेवल पे चलना है जिस लेवल पे पेपर आएगा, और वो आपको आपका टीचर ही गाइड कर सकता है। अगर कोई एक्सपर्ट टीचर हुआ तो यही गाइड करेगा कि भाई एग्जैक्टली किस लेवल के क्वेश्चंस आते हैं, इससे बाहर नहीं जाएगा तू, ठीक है भाई। अब तुम कहोगे मैम टॉपर्स तो ये पढ़ते हैं, टॉपर्स तो वो पढ़ते हैं। भाई ठीक है, टॉपर्स पढ़ते हैं, उनके पास टाइम भी होता है। जो लोग टॉपर बनते हैं कहाँ से, नाइन नाइन टेंथ से वो लोग करना शुरू कर देते हैं। वो कुछ भी करें नाइन टेंथ में, यार ग्यारहवीं बारहवीं में इतना टाइम नहीं होता फालतू का। ग्यारहवीं बारहवीं में पॉइंट टू पॉइंट का टाइम होता है, पॉइंट टू पॉइंट ही काम करना है। तो इस चीज़ से बचो, इससे पहले कोई तुम्हारा बेवकूफ़ बना दे कि तुम देखो वो टीचर तो ये पढ़ाता है, मैं तो इस बुक से पढ़ाता हूँ, वो टीचर तो ये करता है, मेरे नोट्स देखो। भाई कितना तुम आउट ऑफ वो दे देते हो यार, बच्चा ही कंफ्यूज हो जाएगा। तो मैं तुम्हें बता रही हूँ, टीचर ऐसा पकड़ो जिसका ट्रैक रिकॉर्ड अच्छा हो कि ये टीचर कट टू कट पढ़ाता है, ये ये बता देता है अच्छा पेपर में ये आना है, ये पढ़ो ये छोड़ दो, फालतू इतना बाहर नहीं जाना है चीज़ों से। देन आगे चलो, लड़का लड़की का चक्कर babu bhaiya। देखो मुझे लगता है कि रिलेशन रिलेशंस ह्यूमंस की नीड होती है, चाहे वो माँ बाप के साथ रिलेशन हो, भाई बहन के साथ रिलेशन हो, चाहे रोमांटिक रिलेशनशिप हो। इस चीज़ को मैं बुरा नहीं मानती, ना ही गलत मानती हूँ। बट ये जो आपके दो साल होते हैं ना, और ये जो रिलेशनशिप की टेम्पटेशन होती है, ये इस टाइम पे सबसे ज़्यादा होती है, क्योंकि हम नए नए से हमारा हार्मोन्स हिट किए होते हैं बॉडी में, तो हमें बहुत ज़्यादा अट्रैक्शन रहता है ऑपोजिट सेक्स के प्रति। तो ये एक बहुत नेचुरल चीज़ है, मैं इस चीज़ को ये नहीं कह रही कि ऐसा क्यों है, भैया है तो है, ठीक है। पर मैंने ये देखा है, अब तुम मुझसे ये नहीं पूछोगे कि मैम क्या आपके साथ भी ऐसा था, अपने ऊपर कमेंट नहीं करूँगी मैं इस चीज़ में, मैं सिर्फ ये कह रही हूँ मैंने ऐसा देखा है कि बहुत ज़्यादा डिस्ट्रैक्शन है, आप पढ़ नहीं सकते दो ये दो साल वेस्ट हो जाएगा। मतलब दो साल में से अगर छः महीना भी वेस्ट हो गया तो यार बहुत वेस्ट हो गया ना, नींद नहीं आएगी। एक बार किसी आपने किसी को देखा, आपको कोई अच्छा लग गया, आपको पता चला नींद ही नहीं आ रही है, क्यों? हार्मोन्स, ठीक है। आप फिर पूरा दिन स्कूल में या अपनी ट्यूशन में उसी को देखने की कोशिश कर रहे हो, फोकस नहीं हो रहा है लेक्चर्स पे, ठीक है। फिर अपने दोस्तों से उसी के बारे में बात करो, यार देख देख रही है या देख रहा है मुझे, इस तरीके से फोकस नहीं हो रहा है। तो टाइम होना कुछ नहीं है, ठीक है। दो साल के बाद भी तो यहीं पे हैं चीज़ें यार, टाइम बहुत बर्बाद हो जाता है, फोकस बिगड़ जाता है, और ये बहुत फोकस की चीज़ है। और मैं बताऊँ, इतना फोकस तुम्हें कभी नहीं चाहिए जितना तुम्हें प्लस वन और प्लस टू में चाहिए। और ये बहुत बड़ी बात है फोकस मांगना तुम लोगों से, क्योंकि उसी टाइम सबसे ज़्यादा डिस्ट्रैक्शन होती है। बट मैं तुम्हें कह रही हूँ हाथ जोड़ के प्लीज़ ये दो साल फोकस से दे दो आप। ना दसवीं से पहले इतना फोकस चाहिए, ना बारहवीं के बाद इतना फोकस चाहिए। कॉलेज में सब चलता है, आप ये सब कुछ कर सकते हो, आप पढ़ाई भी कर सकते हो, आप रिलेशनशिप्स में जा सकते हो, इतना प्रेशर नहीं होता जितना ये ग्यारहवीं बारहवीं में होता है। ये बहुत बड़े बच, बहुत सारे बच्चों का बहुत खतरनाक पॉइंट है फेलियर का, ठीक है। आठवें पॉइंट पे चलेंगे, Unorganised Study. Unorganised Study का मतलब ये क्या है? सुबह उठ गए, मान लो सेवन है, ये नहीं पता क्या करना है, सुबह उठ के एमलेसली घूम रहे हैं, ब्रश कर रहे हैं, नहा रहे हैं, खाना खा लिया, नौ बज गए, फिर सोचे क्या करना है। जब आप रात को सोते हो, जब आप दस बजे सोते हो, ग्यारह बजे सोते हो, आपके पास सुबह फिक्स्ड होनी चाहिए कि मॉर्निंग में क्या करना है। अगर हमारे पास फिक्स्ड है तो मेरी मेंटल एनर्जी इस चीज़ में नहीं खर्च होएगी कि सुबह क्या करना है। और ये गलती मैंने बहुत करी है लाइफ में। हम इतना सोचने में यही टाइम लग जाता है कि भाई आज मुझे क्या प्लानिंग करनी है, मुझे बायोलॉजी पहले पढ़नी है, मुझे केमिस्ट्री पहले पढ़नी है, अगर बायोलॉजी पहले पढ़नी है तो मुझे क्या पढ़ना है उसमें, या फिजिक्स पहले पढ़नी है तो क्या पढ़ना है। भाई रात को सोच के समझ के सो, ताकि सुबह उठ के फोकस से उठो कि हाँ मेरे पास आधा घंटा है, ब्रश करना, नहाना, पूजा करना, सब आधे घंटे बाद मुझे इस सब्जेक्ट का ये चैप्टर निकाल के कंप्लीट कर देना है। सिमिलरली एक वीक का एक रफ प्लान आपके पास होना चाहिए। संडे शाम को बैठो और अपना पंद्रह मिनट इस चीज़ में लगाओ, पंद्रह बीस मिनट कि भाई मंडे को मेरा बेसिक बेसिक सा, ये नहीं कि एक एक घंटे का बनाओ, इतने से इतने बज के इतने सेकंड से इतने मिनट में मेरा ये होना चाहिए, ऐसा नहीं। जनरल सा बनाओ कि यार मंडे को मेरा ये टारगेट है, मैंने ये तीन चैप्टर्स खत्म करने हैं, ट्यूसडे को मेरा ये टारगेट है, वेंसडे को मेरा ये टारगेट है। बेसिक बेसिक सी बातें लिखो, उसको डिटेल में घुस घुस के जाने की जरूरत नहीं है। लेकिन संडे शाम को आपको क्लियर होना चाहिए कि आपको अगले वीक में क्या करना है। हर दिन से पहले आपको क्लियर होना चाहिए एक दिन शाम को पहले कि आपको अगले दिन में क्या करना है। ये होता है अनऑर्गेनाइज स्टडी। और जब आप ऐसे हड़बड़ी में करते हो तो आप हमेशा ही गिल्ट में जाते हो। आप बायोलॉजी पढ़ रहे हो, आपको गिल्ट है केमिस्ट्री का, केमिस्ट्री में जा रहे हो आपको गिल्ट है फिजिक्स का, क्योंकि आपको पता नहीं कि मैंने फिजिक्स के लिए बाकी दूसरे सब्जेक्ट के लिए टाइम कब निकालना है। जब आप क्लियर हो गया अच्छा इतने से इतना मेरा ये टाइम है, तो आप फोकस होकर काम करोगे, आप दूसरे सब्जेक्ट के बारे में नहीं सोचोगे। रिवीजन के लिए अलग टाइम निकालिए, अब हफ्ते में एक दिन निकालिए, थोड़ा सा टाइम निकालिए अलग से कि आपने जितना हफ्ते में पढ़ा है उसका रिवाइज करना है, नहीं वहीं रिवाइज करोगे तो भूल जाओगे। तो ये आपका बेसिक सा टाइम टेबल सेट होना चाहिए। रिवाइज नहीं करोगे तो पढ़ने का फायदा क्या है? टेस्ट के लिए अलग से टाइम टेबल में आपकी जगह होनी चाहिए कि मैंने टेस्ट देना है इस टाइम पे, टेस्ट नहीं दोगे तो फिर पढ़ने का फायदा क्या है? Unorganised Study अच्छे अच्छों को ले डूबती है, क्योंकि एंग्जाइटी लेवल बहुत ज़्यादा बढ़ाती है, ये स्ट्रेस लेवल बहुत ज़्यादा बढ़ाती है। यार परेशान हो जाता है बंदा, क्या रह गया, क्या रह गया, क्या कर लिया, क्या कर लिया। अच्छा अच्छा बच्चा डूब जाता है इस चीज़ में।
नौवीं मिस्टेक है not being consistent. ये तो हम सबने ही किया है। दो दिन कोई मोटिवेशनल वीडियो देखा कि पंद्रह घंटे पढ़ डाल और दस घंटे पढ़ डालो और बारह घंटे पढ़ डालो, ऐसी तैसी फेर ली अपनी, सोए नहीं कुछ नहीं, फिर तीन दिन वेस्ट कर लिए। ये कौन कौन करता है जरा कमेंट सेक्शन में जरूर लिख देना, ठीक है। या एक दिन पढ़ लिया फिर आगे दो दिन वेस्ट कर लिए। भाई अपने दिमागी उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी लो, ठीक है। एक दिन में पढ़ो उतना ही कि अगले दिन भी कंटिन्यू कर सको। एक दिन में पढ़ो मान लो सात घंटे आठ घंटा, ठीक है। फिर शाम को कुछ ऐसा कर लो आधा घंटा कि तुम्हारा दिमाग न्यूट्रल पोजीशन में आ जाए। अब उसके वो सबके अलग अलग तरीके हैं, भगवान से प्रे कर लो, रनिंग करने चले जाओ, दोस्त से बात कर लो कि भाई तुम नेक्स्ट डे फ्रेश उठो कि मैंने अब आज भी सात आठ घंटा पढ़ना है। ये ऑन ऑफ ऑन ऑफ से क्या होता है, ब्रेक लग गया ना। तुमने वो फ्रिक्शन वाली चीज़ तो देखी, तुम फिजिक्स में पढ़ते हो, जब तक कोई चीज़ नहीं मूव करती तो उस पर स्टैटिक फ्रिक्शन लगता है। एक बार मूव करने लगती है तो रोलिंग फ्रिक्शन लगता है, एक बार मूव करने लगता है तो फ्रिक्शन कम हो जाता है। तो बार बार रोकोगे चलोगे रोकोगे चलोगे रोकोगे, धक्का लगा लगा के अगर काम करोगे तो वो मोमेंटम नहीं बन पाता। मोमेंटम बहुत बड़ी चीज़ है भाई। एक बार शुरू हो तो धीरे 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 तेज करते जाओ एंड तक नीट में मोमेंटम। ये धक्के नहीं मारने बीच में कि अब त्योहार आ गया, कोई दोस्त की शादी आ गई तो लो जी तीन चार दिन चलेगी, फिर वापस ट्रैक में आने में यार तुम्हें दो तीन दिन फिर लग जाएगा। होली दिवाली आ गया, चलो होली तो एक दिन की है, दिवाली एक दिन की है, लेकिन उससे फिर वापस ट्रैक में आने में कितना टाइम लगता है, चार पाँच दिन, हफ्ता कहीं नहीं गया, हफ्ते में रूटीन बनता है वापस पढ़ने का। तो मैं कहती हूँ कि ये दो साल थोड़ा सा अंडरग्राउंड हो जाओ, हर चीज़ थोड़ा सा अवॉइड करो और एक मोमेंटम के साथ चलो, अपने साथ खुश रहना सीख लो, क्योंकि तन्हा बहुत रास्ता है ये दो साल का, बस दो ही साल की बात है, ठीक है। तन्हा सा रास्ता है, थोड़ा सा अपना लिमिटेड सा सर्कल रखो और धीरे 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 अपना मोमेंटम बढ़ाते जाओ। ब्रेक्स मत मारो बीच में, छुट्टियां मत लो, कोई बहुत जरूरी है तो कभी ले लो, लेकिन फिर इस तरीके से उस दिन जिस दिन छुट्टी ली उस दिन रात को बैठ के प्लान बनाओ कि अगले दिन क्या करना है, कि ये छुट्टी अगले दिन में ना घुस जाए आपके। ये बहुत किया है मैंने ऑन ऑफ ऑन ऑफ वाला, ये नहीं करना है, कंसिस्टेंट रहो, फोकस्ड रहो। चलो आखिरी mistake, ruining your physical and mental health in the name of preparation. पढ़ भी नहीं रहे हैं, दस घंटा बुक लेके भी बैठ रहे हैं, आउटपुट आ रहा है दो घंटे का, साथ में जा रहे हैं डिप्रेशन में, बॉडी का इतना बैंड बज गया है, कमर दर्द अलग हो रही है, पैर दर्द अलग हो रहा है, सिर दर्द अलग हो रहा है। ये कितने बच्चों की स्टोरी है? ये ज़्यादातर बच्चों की स्टोरी है NEET ASPIRANTS की। भाई अब तुम बड़े हो रहे हो, तुम अभी अठारह टप जाओगे, अब तुम एडल्ट बनने वाले हो, तो एडल्ट्स जैसे काम करना शुरू करो। हालांकि बोलना बहुत आसान है ना, मैं अभी यहाँ पे खड़े होकर स्क्रीन पे बोल दूँ, लेकिन मुझे पता है मेरे को करना कितना मुश्किल है। मैं तुमसे इतनी बड़ी हो गई हूँ तो तुमसे करवाना मेरे को लगता है कि थोड़ा सा जाती सी है, लेकिन मैं बता रही हूँ सीख लो, तुम्हें ही सीखना पड़ेगा। अपनी हेल्थ का ध्यान दो, एक बार बीमार पड़ गए तो हफ्ता गया पढ़ाई का, ठीक है। रोज या दो दिन में एक बार रनिंग के लिए चले जाओ, अगर रनिंग करते हो, बैडमिंटन खेल लो, ठीक है, हल्का फुल्का जिम चले जाओ या घर में ही डंबल मार लो, जो भी करती है लड़कियां। मान लो कोई डांस क्लास, डांस क्लास का तो खैर नहीं टाइम होता है, बट कुछ भी दिन में आधा घंटा, पंद्रह मिनट, बीस मिनट अपनी फिजिकल एक्टिविटी को दो, जल्दी बीमार पड़ोगे, दिक्कत आ जाएगी, ठीक है। यहाँ दर्द वहाँ दर्द, नहा लिया करो, ठीक है। बच्चे प्रिपरेशन के नाम पे नहाते और नहीं है कि अरे यार टाइम वेस्ट हो जाएगा, वैसे नहीं टाइम वेस्ट होता तुम्हारा। क्लीनलीनेस रखो अपना, साफ सफाई से, और थोड़ा प्लानिंग के साथ काम करो अपना, थोड़ा रूटीन में एडल्ट्स की तरह काम करो रादर देन बच्चों की तरह। मेंटल हेल्थ, इतना डिप्रेशन में जा रहा है बच्चा यार, और मैं ये नहीं कह रही कि सिचुएशन ऐसी नहीं है, जाने वाली सिचुएशन भी है जब नहीं काम हो रहा, पेरेंट्स का प्रेशर, टीचर का प्रेशर, सोसाइटी का प्रेशर, और सबसे ज्यादा तो रिश्तेदारों का प्रेशर, डिप्रेशन में तो जाना ही है। क्या करना है उसके लिए? मेडिटेशन करना सीखो, ब्रीदिंग एक्सरसाइजेस करना सीखो, रोज अपनी मेंटल हेल्थ पे पंद्रह बीस मिनट दो, फिजिकल प्लस मेंटल को देके एक घंटा दो, तुम्हारे बाकी दस घंटे की प्रोडक्टिविटी डबल हो जाएगी, ठीक है। ये बहुत बच्चा कर रहा है, ये नहीं करना है, ये मैंने भी किया है, तुमने नहीं करना है। आई होप ये सेशन तुम्हारे लिए बहुत यूजफुल है। अपने विचार इस बारे में मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताना, और तुम्हें लगता है कि कोई और गलती भी NEET ASPIRANTS करते हैं जिसकी मैंने यहाँ पे कवर नहीं किया है, तो मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताना। I will see you in the next one. Thank you so much, bye.